कि सर हमारा विश्वास कीजिए हमने लाथी चार्ज नहीं करवाया है हम ऐसा काम करी नहीं सकते हैं तब क कोई क्यूं कने केस के से निकल जाए हम आपको बता रहे हैं सर हम सब जांदा करिश्माजी लेकिन बात हमारे हाथ से निकल चुकी है क्योंकि डिपार्टमेंट को यह लगता है कि यह केस आपसे हैंडल नहीं हो पा रहा है और वाटर में इस केस के लिए नई नियुक्ति की जा चुकी है बहुत जल्दी इस केस का चार्ड लेने के लिए नई एसाई थाने में आ रही है जहिन जदी इस के लाटर में इस जाफर्ण की ओी अ producesシुए लेजिह ओ dolent आप सस्यत, बहुत एक कि बाटर प्रोटी नहीं हो और रहाई डー समय आरडमें आप स publi phía वो एक मेही आपके बाइया मैज्ति करें आपको भूप हुए पोगे यहां पूरर जानरे हैं आपको बहुत ज्यादा गुसरा हरे लेगिन जानरे हैं लेकिन प्ली सम्हाले के अपना आपको लेकिन समयना बड़ा खाराव या आपका ही गलत स्टेपने उल्टा हम लोग पर परसकता है माड़ माडम एक बुरी खबर है जानते हैं हम नया ऐसा ही आ रही है के संभलने के लिए माडम वो आचुकी और अंदर ही बैठी है एक उससे भी बुरी खबर है कहां आप आप का मुसिबट! झाल झाल आखिर जंदा ने आपका मुझ काला कर ही दिया अब ये तो होना ही था ना आपकी हसीना वाइडम जो है नहीं आपकी यहाँ सिचुएशन को संभालने के लिए और वैसे ही इतना बड़ा थाना संभालना सब के बस की बात थोड़ी है और वो कहते हैं ना मुसीबते जब आती हैं तब भर भर के सब जगह से एक साथ आती है अब आपका टाइम पहले से एक खराब चल रहा था और उपर से हमारी एंटी हो गई आपके इस्थाने में बाहर पब्लिक है जो आपको चैन से बैठने नहीं देंगी और यहां हम करिश्मा सिंग जी को बताइए अब क्या किया जाएगा कैसे बचा पाएंगे अब खुद को हम से चलिए आपकी किसमत से पूछते है कि वह आपके बारे में क्या कहती है तो देखे अरे रे रे ये तो बड़ी समस्या होगी करिश्मा सिंग्ड़ कितने शर्म की बात है कि आप लोगों के ठाने के बाहर प्याज के बढ़े हुए दामों को लेकर धरने पर बैठे हुए प्रदर्शमकारियों के लिए आप लोगों ने कुछ किया कुछ भी नहीं किया उपर से एक नया पजीता कि सोते हुए प्रदर्शमकारियों पर रात में लाठी चार्ज एसाई मिश्री ये सर इस बारे में हमने आपको चानबिन करने के लिए कहा था पूरी जांच परताल किये है सर हमने पदा भी लगा लिया है कि ये सब किसका किया दर है इसलिए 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 एसलिए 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 हम आपका इतना कद्र करते हैं अरे आपकी टाइमिंग बड़ी गजब की है थांक यू सर विसे खुश्मू तो बहुत अच्छी आ रहे है अच्छा इसमें प्याज का तड़का तो लगाया होगा ने बटर में लगाई है तड़का हम नहीं नहीं भाई हमें तो घी का तड़का ही पसंद है वो भी लगा दे आई मीन उसी में बनाया होगा हां सर आप बैठे नहीं हम प्लेट लगा देते हैं वाव क्या बात है तो अजाई मिश्री और करिस्मा सिंग आप दूनों मिलकर इस केस को सॉल्ब करेंगे जी सर नहीं सर हम यह कह रहे थे कि आप हम कह रहे थे करिस्मा सिंग कि यह मामला दूनों पकडरता जा रहा है जल्द से जल्द इस केस को दोनों जन मिलके सॉल्ब करो नहीं तो केस हाथसे निकल सकता है भोए लाईए आप भी अपने टिफिन को देखें आप क्या लाई हैं हम नहीं लाएं कुछ टिफिन में सर शर वो क्या है ना कि करिस्मा मयडम को ना ब अपका कितना खयाल रखता है आप पर काम का ज्यादा बोज ना पड़े इसलिए यहाँ पर S.I. मिश्री को भेज दिया है अरे भाई आप दूनों मिलकर इस केस को सॉल्व कीजिए पर पता लगाईए ना कि ये प्याज के दाम इतने बढ़क ही हो रहे हैं जी सर कमाल की चीज हो आप अपने काम के लिए सीधा पुलिश था ने पोच गई ये हुई ना बात ब्रिविज बाबू अब आप बे फिकर हो के अपनी खुशियां मनाईए संतो शर्मा तुमको प्यास की कीमत पर रिसर्च करने को कहते हम जी माडम रेडी है रिपोर्ट संतो शर्मा आईए रिपोर्ट तो हमें भी देखनी है क्या है मिलकर काम करना है तो फिर जानकारी भी सांजा होनी चाहिए है ना वरना फिर हम अपना योगदान कैसे देंगे इस केस में और डिपार्टमेंट इतना भरोसा करके भेजे है हमें तो फिर उनको दिसपॉइंट तो नहीं कर सकते ना है की ने मैडम मैं आप दोनों को साथ में प्रेजेंटेशन दे देती हूँ आप यहां ही है नए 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 कॉंस्टेबल संतो शर्मा कश्ट तो आप उठाएंगी सीनियर है मापके इसलिए आप कश्टेबल बाएंगए और हमें प्रेजेंटेशन देंगी एक मिनित संतु सीनर जुनियर का बात है परेसिंटेशन को दो आप मैं आपके जूनियर है पर डिपाटमेंट में हमको भेजा है आपकी मदद करने के लिए आप क्या है DSP साब को डिरेक्टली रिपोर्ट जाता है ना तो उनको ये कहते हुए अच्छा नहीं लगेगा कि आपका इंट्रेस्ट इस केस को सॉल्फ करने से ज्यादा हमको जूनियर सीनियर का घ्यान देने में आईए संतोष अरे आईए देख क्या रहा है चलिए आमा टोपाओ का तुम तुमको समझ में नहीं आ रहा है ये केस सॉल्फ करने नहीं आई है यां पे इसके दिमाग में कुछ और चलना है किसी और मक्सद से आई है यां पे लेकिन हमको केस वल्फ करना और मापस टाइम है चलो हमर साथ वा, भाई मानना पड़ेगा, इंटेलिजन तो है आप, पर क्या है ना करिश्मा सिंग जी, अभी बात हो रही है संतोष शर्मा की, तो संतोष, भाई तुम देह कर लो, तुम्हें किसकी बात माननी है, क्योंकि DSP साब की रिपोर्ट में हो सकता है कि शायद एक नाम तुम्हार मानना प्रेजनटेशन नाे और हमारे टेबल पर ही, प्रेजनटेशन हमारे टेबल पर होगा संतू हमारा टेबल पर जो अभी फटता पला थीख है मैडम घम मैडम वजावन तो हमारे प्रेजनटेशन है, कि आप तोनों, लोग debates both the देख लीजे, बारी-बारी से, हाँ? बहुत बढ़ी है, चलो आओ, Santhu, प्रेजेंटेशन दो. प्रेजेंटेशन पहले हम लेंगे, हमें कांग से बाहर जाना है. जिसको बाहर जाना है, वो इंतिजार करें, क्योंकि प्रेजेंटेशन हमारा टेबल पर हो रहा है. माडम, मैं क्या कह रही हूं, कि मैं यहां सेंटर में आप दोनों को प्रेजेंटेशन दे देते हूं, ठीक है? चीते? बहुत बढ़ी अएडिया ही तो, चीते, पकड़. संती जी, पकड़ना तो हम भी बहुत चाहते हैं, लेकिन हैसे on duty सबके सामने कई से हाथ पकड़े हैं मापका. चीते, लाप टॉप. हाँ? लाप टॉप पकड़. स-सॉरी. तुमना थोड़ा काम पे ध्यान देलो, चीते. तो अब समझे, चीता प्याज है. प्यार है? प्याज है. पक्का प्याज है? प्याज है. माणम सचा जो कट आउट है वो समझे देश के किसान. पुष्पा जी का कट आउट है वो समझे मंधी. जो किसान से प्याज खरीबता है मिसरी माणम को ले लीजिए यह है Trader यानरी कि ΧोलसेलER जो मंडी से प्यास खरीदते हैं, आप करिश्मा माडम, आप हैं डीटेलर जो होलसेलर से खरीदते हैं और मान के चलिए कि मैं हूँ कस्टमर, तो यह जो प्यास है यह बीस रुपे किलो के हिसाब से मार्केट में बिखता था, जो आम आदमी के लिए अफोडेबल था, आदमी खरीदता था, आदमी खाता था, यही बीस रुपे किलो का प्यास आज मार्केट में बिख रहा है सो र तो मतलब किसान बेजता है दस रुपे के साब से लेकिन आम जनता तक आते यह दुगना चुगना हो जाता है इनका रेट मतब जो नबबे रुपई यहाए बीच का वो लोग खा जाते है जी माडम, और यह पूरी चेन में सबसे बड़ी गड़ड करी है, यह हमारी पुष्पाजी, यह यहाँ पर भी यही गड़ड कर रही है, देखिये प्रेजेंटेशन माडम, वो मंडी है ना अभी? हाँ, पुष्पाजी मंडी है अभी तो इसका मतलब यह होना ला मेडम, कि आरा जो गोटाला ही इस मंडी में हो रहा है, क्योंकि वहीं से दस रुपए क्याज साथ-साथ रुपर बेचा जा जा रहा है चीटा कुछ न ही कह सकते हैं, जब तक दोशी साबित ही होगा, हम किसी को दोशी साबित न ही कर सकते हैं लेकिन इस दोशी को हम पकड़ के जरूर रहेंगे तो माड़म आपको सुरुवात ना सुनील से करना चाहिए थोड़ा दोड़ धूफ हम भी किये हैं पता चला है कि सुनील लाम का एक आदमी है वह सब धन्दा में काफी एक्टिव है अजकर अगर वह पकड़ा जाना माडम तो अच्छा लीड मिल सकता है हम लोको यह सुनील का एड्रेस क्या है? मैसेज करते है माडम अभी आपको वेरी गुट जीता, गुट जॉब माडम मैं, मैं, मैं प्रे, मी गुट जॉब संतू, तुमने बहुत अच्छा काम किया है हद से जाता है अब हम जाते हैं सुनील का कुणली निकालने तब तक तुम लोगे बिल्ला को समझाओ कि धरना से कुछ फाइदा नहीं होने वाला सच्चाई सबके सामने बहुत जल्दी आने वाला है, ठीक है? जी मानव जी मानव ये सुनील तो ब्रिजेश का आदमी है और अगर ये पकड़ा गया तो ब्रिजेश भी पकड़ा जाएगा बिल्लू जी बिल्लू जी बिल्ले आहाँ, यह, यह बिल्लू जी, यह, यह तमाशा छोड़िये आप, फ्लीज आओ, यह, तो बिल्लू जी, आप यह फर्मा रहे हैं कि यह धर्णा बंद नहीं होगा और आप बिल्कुल सही है हम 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 और में कैसे यखीन दिलाओ बिलू जी आपको हम रुको बे, पकाण डियाना तो हटी पसले एक कर देंगे रुको बिल्स राढ़ रुकar रुक रुक उ तुम्हाई मया कि सासु मैं! किसके लिए काम करता बता? मड़म बिजेश भाई के लिए. कौन बिजेश? मंडी का चेयर मेन है मेड़म. और? जब किसान प्याज बेचने के लिए आता है, हम उसे कम पैसे में आफर करते हैं. मजबूरी में वो प्याज बेचकर चली आते हैं. और फिर का होता है आगे बताओ? बताओ! सारा माल ब्रिजेश भाई के पास इस्टोर होता है. आद में वह इते करते हैं, प्याज की कीमत क्या होगी. किसी के पास में माल इस्टोर में नहीं रहता है. मजबूर होके. मजबूर होके क्या? ब्रिजेश भाई जो दाम बोलते हैं उसी में खरीदना पड़ता है और बेचना पड़ता है. ब्रिजेश भाई की कमपनी को सर्राइट ट्रेडर्स को जाता है. मैड़म हम तो बोकाश ट्रेडर्स हैं. जैसा हो बोलते हो ऐसा ही करते है मेडम आप बरजेश के खिलाफ कोट में गवाई देगा? हा मेडब दिंगे गवाई एट! करिश्मर्धिंग जी क्या हुआ आपका ठीकता है ने डॉक्टर को बुला हूँ तुम अरे अरे आम ठीक है चली पिलू जी अब हमारे लिए क्या क्या कर सकते हैं? लविना जी हम आग के लिए अपनी जान दे सकते हैं बस बही ही चाहिए पिलू जी हमारे कहने का मतलब यह है कि देखे ना आज आपके इतने फैंस हैं आपकी पॉपलारी कितनी बढ़ गई है आपसे बेपना मोहबत करने लगे है, जानते हैं क्यूं? क्यूं? हीरो सबको चाहिए, पर कोई खुद हीरो नहीं बढ़ना चाहता और हीरो बनने के लिए कभी-कभी तो जान देनी पड़ती है और इसके लिए हिम्मत चाहिए जो इन में से किसी में नहीं है मतलब प्यास के लिए मुझे जान देनी पड़ेगी, मरना पड़ेगी क्यूं का बनार्सा काइम रखने के लिए थोड़ा मुन ज्यूट तो बोड़ी सकते हैं कैसा ज्यूट? यही कि 24 गंटे में अगर प्यास की कीमत नहीं कर लें तो में तो? आप आतमदह कर लेंगे डूब्कर अपनी जान route हम यह कहना चाहरे है कि आपको सिर्फ ये बात बूलने के लिए बूलनी है लोगों में ब्रह्म पहलाना है कि अगर प्यासकी कीमत पे कम यह नहीं आए तो आप आतमदह कर लेंगे और अगर प्यास की कीमत कम हो गई तो आपको ऐसा करने की जर्वती नहीं है अगर ऐसा नहीं हुआ तो अगर ऐसा कुछ भी हुआ तो आप समझो कि आपकी सारी हीरोग्री स्वाहा कोई नहीं पूछेगा आपको बिल्लु जी फिर वहीं हो जाओगे बिल्लु जो पहले थे बिल्लु चंपत भूदपूर वच्छोर नहीं नहीं लगी नजी कुछ की जी लगी नजी इसके बिल्लु चंपत जैसा हम कह रहे हैं वैसा ही कीजे बिल्लु जी हाँ हमीशा के लिए अमर हो जाएंगे दोस्तो मैं बिल्लू चंपत आपका नेता आज मैं ऐलान करता हूं कि 24 घंटे के अंदर प्याज के दाम कम नहीं किये तो ये बिल्लू चंपत आपका नेता यही में सब के सामने आत्मा हत्या करेगा कैसा हो यल्लू मैं आये मैंम बेटी मैंगो मुह क्या धेक रहे बाए मैंडम मैं अछल्दी चल्दी चल्दी चुख बेडम प्यास लेंगी? प्यास तो आम आदमी के रीच में ही नहीं है, न? हमने तो सुनाए कि आप प्यास की मंडी पर कबजा करके बैठे हैं? क्या मैडम, कोई ऐसी बेपर की उड़ा रहा है, और आपने मान ली. अरे, धन्दे में जलने वालों की कमी थोड़ी है, कुछ भी बोलते हैं, मैं क्या बोलता हूँ, कोई सबूत है के आपके पास? अगर होता ना, तो तुम यहां रूखी सुकी नहीं खा रहे होते हैं, हमारे थाने में राजभोकानन ले रहे होते हैं, और हम भी यहां शान्ती से बैठके वारतलाब नहीं कर रहे होते हैं, हमारे थाना की लॉक अप में ऐसा प्तियास की तरह तुम को छीरते, कि तुमारे बहुत बड़ावला मुसीबत में आ जाते हैं धराने का आदत नहीं है सवाल पूछ चुके हैं जब आपका इंतजार कर रही है माडम हम कम नुकसान थोड़ी उठाते दस रुपए प्रति किलों से प्याज लेते हैं अब सारा का सारा प्याज एक बार में थोड़ी बिकेगा थोड़ा टाइम लगता है अब तक वह प्याज गोड़ावन में पड़े-पड़े सर जाता है लाकों का नुकसान होता है अब आप ही बताईए यह नुकसान किसके खाते में जाएगा अच्छा मतलब नुकसान तुम्हारा और भरपाई करें आम करीब आदमी मन शकल पर लिखाए कि तुम कितना जूट बोलते हो अभी के अभी ना हमको बताओ कि सारा प्याज कहां रखे हो अभी के अभी हमारे सामने लाके रखो अभ आपको कोई नहीं बचा सकता सब्सक्राई करें and enjoy watching the videos